हेलो एवरीवन, नमस्कार, welcome to SK Patel IAS academy. CDP के पीवाईक्यू सीरीज में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज में मैं BK PATEL आप लोगों का फिर से वेलकम करता हूं। ये CDP PYQ सीरीज के अंतर्गत हमारा चौथा लेक्चर है, जिसमें हम CGTET 2020 के CDP के पेपर टू के जो आपके क्वेश्चंस हैं उसको जो है वो आपका सॉल्व करेंगे। इससे पहले हमने CGTET 2020 का पेपर वन वाला जो क्वेश्चन पेपर है वो सॉल्व कर लिया है। उससे पहले हमने 2022 का जो आपका पेपर वन है, पेपर टू है, उसको हमने सॉल्व कर लिया है। यदि आपने वो सॉल्व पेपर अभी तक नहीं देखे हैं तो हमारे प्लेलिस्ट में जो है जाइए, वहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का जो है आपका प्लेलिस्ट बना हुआ है, उसको ओपन कीजिए और सारे क्वेश्चन को जो है आपका अच्छे से देख लीजिए, क्योंकि आपके एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो आपका उसी उसी टॉपिक से बार बार रिपीट करके पूछे गए हैं। तो पुराने क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करना जो है वो आपका या उनको समझना जो है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस लेक्चर में हम CGTET 2020 के पेपर टू के थर्टी क्वेश्चंस जो CDP के हैं उसको जो है वो आपका एनालिसिस करने वाले हैं। तो आप में से जो भी विद्यार्थी इस पूरे के पूरे सेशन का पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो वो पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं आप हमारे टेलीग्राम चैनल से। यदि आप टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो उसका लिंक आपको इस क्लास के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि उससे भी नहीं जुड़ पाते हैं तो ऊपर जो व्हाट्सअप नंबर आपको दिखाई दे रहा है पीडीएफ प्राप्त करने के लिए, वहाँ पे आप हमको व्हाट्सअप कर सकते हैं। और हमारे सभी ऑनलाइन पेड क्लासेस की जानकारी के लिए स्क्रीन के नीचे जो व्हाट्सअप नंबर है आप वहाँ पर हमको व्हाट्सअप करके डिटेल जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। पहले क्वेश्चन की ओर मैं आपको लेकर के चलता हूँ। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संज्ञानात्मक क्षेत्र से संबंधित नहीं है? मतलब कॉग्निशन क्षेत्र से, कॉग्निटिव डेवलपमेंट क्षेत्र से, या बोल सकते हैं बुद्धि वगैरह के क्षेत्र से संबंधित नहीं है। ऑप्शन ए ज्ञान, ऑप्शन बी अनुप्रयोग, ऑप्शन सी मूल्य, ऑप्शन डी समझ। तो देखिए ज्ञान भी जो है वो कॉग्निशन से या बुद्धि, मस्तिष्क, मानसिक प्रक्रिया से संबंधित है, अनुप्रयोग भी संबंधित है, समझ भी संबंधित है, लेकिन जो वैल्यूज हैं वो आपका कॉग्निशन से रिलेटेड नहीं रहते हैं। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा सी मूल्य। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दो देख लीजिए क्या पूछ रहा है। सह पाठ्यक्रम गतिविधियां अधिकतर से संबंधित हैं। सह पाठ्यक्रम मतलब क्या होता है? को करिकुलर एक्टिविटीज। ठीक है, अब ये को करिकुलर एक्टिविटी का मतलब क्या होता है सर? तो पढ़ाई के अलावा भी जो और चीज़ें होती हैं स्कूल में, लाइक स्पोर्ट्स हो गया, डांसिंग हो गया, कुछ कल्चरल एक्टिविटी हो गया, पेंटिंग वगैरह हो गया, तो पढ़ाई के अलावा भी जितनी गतिविधियां होती हैं उनको सह पाठ्यक्रम गतिविधियां कहा जाता है। इसीलिए मैं कहता हूं कि आप हमेशा जो है CDP में हिंदी के साथ साथ इंग्लिश जो वर्जन होता है उसको भी पढ़ा कीजिए, क्योंकि शुद्ध हिंदी में CDP जो है थोड़ा सा कठिन हो जाता है। मैं बार बार ये चीज़ कहता हूँ। तो सह पाठ्यक्रम गतिविधियों गतिविधियाँ अधिकतर किससे संबंधित है ये पूछा गया है। छात्रों के मानसिक विकास से, छात्रों के सर्वांगीण विकास से, शिक्षण संस्थाओं के विकास से, छात्रों के व्यावसायिक विकास से। तो ज़ाहिर सी बात है कि जो को करिकुलर एक्टिविटीज़ होती हैं, वो all around development of child अर्थात छात्रों के सर्वांगीण विकास से जो है वो आपका संबंधित होती हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या आपका बी, ठीक है, all around developments of students. Question number three देख लीजिए, यहाँ पूछ रहा है भावनात्मक और अनुभूति एक दूसरे के क्या है, ठीक है। अब भावनात्मक अनुभूति ये क्या होता है भाई? भावनात्मक का मतलब यहाँ पे इमोशंस हैं, ठीक है, जो हम इमोशनल डेवलपमेंट पढ़ते हैं ना, तो इमोशंस है भावनात्मक मतलब। और अनुभूति मतलब यहाँ पे फीलिंग वाला नहीं है, अनुभूति मतलब यहाँ पे कॉग्निशन से है, कॉग्निशन, कॉग्निटिव डेवलपमेंट जो हम पढ़ते हैं, संज्ञानात्मक विकास या मानसिक विकास या बौद्धिक विकास, ऐसे मान लीजिए, ठीक है। तो इसमें जो हमारा इमोशनल डेवलपमेंट है, जो भावनात्मक विकास है, और ये बोल सकते हो जो संज्ञानात्मक विकास है, जो हमारा कॉग्निटिव डेवलपमेंट है, वो एक दूसरे के क्या हैं, पूरी तरीके से अलग हैं, स्वतंत्र हैं, आंतरिक रूप से जुड़े हुए हैं, एक दूसरे से संबंधित नहीं है। तो देखिए, जब मैं आपको विकास के अलग-अलग आयाम पढ़ाता हूँ, डोमेन्स ऑफ डेवलपमेंट मैंने पढ़ाए हुए हैं, तो विकास के अलग-अलग आयाम में क्या हो जाते हैं, शारीरिक आपका विकास होता है, आ, उसके बाद हमारा ये भावनात्मक जो है वो आपका विकास होता है, जिसको हम इमोशनल डेवलपमेंट कहते हैं। इसके अलावा हमारा ये कॉग्निटिव डेवलपमेंट होता है, जिसको आपका संज्ञानात्मक विकास भी जो है वो आपका कहा जाता है। इसके अलावा सोशल डेवलपमेंट होता है, मोरल डेवलपमेंट होता है, लैंग्वेज जो है वो आपका डेवलपमेंट होता है। तो जितने भी डोमेन्स हैं डेवलपमेंट के, विकास के जितने भी आयाम हैं, वो आपस में इंटर रिलेटेड होते हैं, आपस में अंतः संबंधित होते हैं, एक दूसरे पर निर्भर करते हैं, एक दूसरे को प्रभावित भी करते हैं, वो आपस में आंतरिक रूप से जुड़े हुए होते हैं। इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि आपका सी, ये आंतरिक रूप से क्या होते हैं, जुड़े हुए होते हैं, ठीक है। तो खाली अनुभूति पढ़ोगे तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा ना कि वो क्या पूछ रहा है, इसीलिए इंग्लिश वाला वर्जन देखना जरूरी है कि एक्चुअल में यहाँ पे अनुभूति से आशय कॉग्निशन से है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट से है, संज्ञानात्मक विकास से है, मानसिक विकास से है, राइट। क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा फैक्चुअल क्वेश्चन जो है वो आपका पूछा गया है। ये एक्चुअल में सीसी योजना के तहत ये क्वेश्चन है। सीसी, सीसी का फुल फॉर्म होता है कंटिन्यूअस कॉम्प्रिहेंसिव एजुकेशन, ठीक है। इसके बारे में डिटेल से जो है वो आपका पढ़ते हैं अपन।
इस सी से लेकर के और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं ये 2020 के पेपर टू में, ठीक है। क्या क्वेश्चन है, एक छात्रा को शैक्षिक क्षेत्र के तहत एक विषय में 100 में से कितने अंक दिए गए? सैंतालीस अंक मिले हैं। यह अंक सीसी योजना के किस तरह, किस ग्रेड से संगीतबद्ध होगा? मतलब उसको कौन सा ग्रेड जो है वो आपका दिया जाएगा, B two, C one, C two, B one. तो इसके लिए आपको चार्ट को समझना पड़ेगा, जो सीसी योजना में ग्रेडिंग का चार्ट है उसको आपको देखना पड़ेगा। इस चार्ट को यदि आप देखते हैं, थोड़ा सा समझ लीजिए इस चार्ट को, क्या पता कुछ ऐसा क्वेश्चन पूछ दे जिसमें जो है आपका अभी तो सैंतालीस कितना नंबर पूछा है, सैंतालीस नंबर पाई है पूछा है, हो सकता है नंबर जो है वो आपका चेंज कर दे। अभी तो कितना पूछा है, फोर्टी सेवन सौ में। तो देखो सौ में अगर कोई बच्चा जो है वो नब्बे से सौ के बीच में पाता है तो वो ग्रेड ए में जाता है, ठीक है। मैं आपको आसान भाषा में समझा रहा हूँ। नाइन्टी टू हंड्रेड मिलता है तो ग्रेड ए में, सत्तर से अस्सी के बीच में जो है वो आपका मिलता है तो माफ़ कीजिएगा, अस्सी से सौ के बीच में उसको नंबर मिलता है तो ग्रेड ए में, उसके बाद साठ से अस्सी के बीच में मिलता है तो ग्रेड बी में, चालीस से साठ के बीच में मिलता है तो ग्रेड सी में, उसके बाद आपका चालीस से तैंतीस के बीच में मिलता है तो वो ग्रेड डी में जाता है, और अगर 21 से 32 के बीच में मिलता है तो ग्रेड ई में, ठीक है। और मतलब 20 से 30 के बीच में रहेगा, 20 से 32 के बीच में रहेगा तो ग्रेड ई में। फिर इसमें भी जो है अलग-अलग क्राइटेरिया है, ठीक है। अगर इक्यासी से 90 के बीच है तो ए टू है, इक्यानवे सौ के बीच है तो ए वन है, फिर इकहत्तर से अस्सी के बीच है तो बी टू है, आपका इकसठ से सत्तर के बीच है तो आपका बी टू है, ठीक है। इक्यावन से साठ के बीच है तो सी वन है, इकचालीस से पचास के बीच है तो सी टू है। तो यहाँ पे देखिए इकचालीस से पचास मतलब सैंतालीस, सैंतालीस मिला है तो उसको कौन सा ग्रेड मिलेगा आपका, सी टू मिलेगा, ठीक है। तो इस आधार पे सही आंसर क्या हो जाएगा आपका, सी हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव देख लीजिए, ये जो है आपका सतत और व्यापक मूल्यांकन से प्रश्न है, कंटिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव जो इवेल्युएशन होता है उसी से प्रश्न जो है वो आपका लिया गया है। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन संदर्भित करता है सी सी ई, इसी का मतलब है। सी का मतलब यहाँ पे एक सी का मतलब कंटिन्यूअस है, एक सी का मतलब होता है कॉम्प्रिहेंसिव, कॉम्प्रिहेंसिव, और ई का मतलब होता है इवैल्यूएशन, इवैल्यूएशन, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, ठीक है। मतलब कंटिन्यू मूल्यांकन करना है और कॉम्प्रिहेंसिव मतलब व्यापक विस्तृत दृष्टि से जो है मूल्यांकन करना है, ठीक है।
ये क्या संदर्भित करता है? छात्रों के विकास का दैनिक मूल्यांकन, छात्रों के नियमित मूल्यांकन की एक प्रणाली जो छात्रों के विकास के सभी पहलुओं को शामिल करती है, बिल्कुल सही। एक कक्षा में सभी छात्रों का नियमित मूल्यांकन, डी उपरोक्त सभी। तो सीसीई जो है वो छात्रों के नियमित मूल्यांकन की एक प्रणाली है जो छात्रों के विकास के सभी पहलुओं को शामिल करती है। राइट आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, तो पांचवा का सही आंसर क्या होगा आपका? बी। क्वेश्चन नंबर सिक्स, छात्रों की उपलब्धि का मूल्यांकन करने के लिए निम्नलिखित में से सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? सतत मूल्यांकन, वार्षिक मूल्यांकन, त्रैमासिक मूल्यांकन, नन ऑफ the above. तो छात्रों की उपलब्धि का मूल्यांकन करने के लिए सबसे अच्छा तरीका होता है कंटिन्यूअस इवैल्यूएशन, सतत मूल्यांकन। ठीक है, कंटिन्यूअस इवैल्यूएशन। ठीक है, तो कंटिन्यूअस जो इवैल्यूएशन होता है वो सबसे बेस्ट टेक्निक जो है वो आपका माना जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन, शिक्षक को कक्षा का वातावरण खाली स्थान बनाने की कोशिश करना चाहिए। सहायता देने वाला मतलब आपका हेल्पिंग नेचर का बनाना चाहिए, प्रजातांत्रिक मतलब आपका डेमोक्रेटिक नेचर का बनाना चाहिए, मित्रवत मतलब आपका फ्रेंडली नेचर का बनाना चाहिए, उपरोक्त सभी ऑल ऑफ द एबव. तो जाहिर सी बात है हेल्पिंग नेचर का भी होना चाहिए, डेमोक्रेटिक नेचर का भी होना चाहिए, फ्रेंडली नेचर का भी होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट देख लीजिए, बच्चों में सबसे अधिक कौन सा स्वभाव पाया जाता है? ए खेलने का, बी अनुकरण करने का, सी अध्ययन करने का, डी झगड़ा करने का। मैंने पीवाईक्यू सीरीज के दौरान ही जो है आपको एक वर्ड बताया है, इमिटेशन। पूर्व बाल्यावस्था, खास करके जो पूर्व बाल्यावस्था जब आती है, बच्चा जो है जब दो वर्ष क्रॉस कर जाता है, ठीक है, दो से छः वर्ष के बीच का जो समय रहता है जिसको अर्ली चाइल्डहुड कहते हैं या जिसको प्री चाइल्डहुड भी जो है वो आपका कहा जाता है, यहाँ से बच्चों में इमिटेशन का गुण आ जाता है, मतलब कॉपी करने का गुण आ जाता है, मतलब मिमिक्री करने का गुण आ जाता है। चीज़ों को वो जैसा आप बोलते हैं, ठीक है, वैसा वो भी जो है वो आपका बोलना चालू कर देते हैं अपने माता-पिता को देख करके, अपने फैमिली मेम्बर्स को जो है वो आपका देख करके। तो बच्चों में सबसे ज़्यादा जो गुण पाया जाता है वो इमिटेशन करने का या कॉपी करने का, अनुकरण करने का गुण जो है वो आपका पाया जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा कौन सा आपका बी। क्वेश्चन नंबर नाइन, एक बच्चा रचनात्मकता पर औसत अर्थात क्रिएटिविटी पर औसत, शैक्षणिक उपलब्धि में उच्च, मतलब जो एकेडमिक रिकॉर्ड्स होते हैं उसमें उच्च और सोशल डेवलपमेंट में खराब होता है। यह एक उदाहरण है। मापने योग्य व्यक्तिगत अंतर, व्यक्तिगत अंतर, इंट्रा व्यक्तिगत अंतर, इंटर व्यक्तिगत अंतर। तो इसका सही आपका उत्तर है इंट्रा इंडिविजुअल डिफरेंसेस, इंट्रा व्यक्तिगत अंतर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दस, ये इंक्लूसिव एजुकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन है। इंक्लूसिव एजुकेशन मतलब क्या हो गया आपका? समावेशी शिक्षा, इंक्लूसिव एजुकेशन को सफल बनाने की दृष्टि से निम्नांकित में से कौन सा उपाय अपेक्षित नहीं है? मतलब इंक्लूसिव एजुकेशन को अप्लाई करने के लिए उसमें से कौन सा उपाय सही नहीं है, ये पूछा गया है। विद्यालयों में प्रशिक्षित शिक्षकों की उपलब्धता, ये तो होनी चाहिए। विद्यालयों में अधोसंरचनात्मक ढांचे की उपलब्धता मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर, ये भी होना चाहिए। निशक्त बच्चों के माता-पिता को अपने बच्चों को विशेष विद्यालयों में भेजने को कहना, यही गलत है, यही नहीं होना चाहिए, क्योंकि आरटीई 2009 के तहत इंक्लूसिव एजुकेशन से मतलब यही है कि जो सामान्य बच्चे होते हैं और जो स्पेशली डिसेबल्ड बच्चे होते हैं, ठीक है, उनको एक साथ एक ही क्लासरूम में पढ़ाना है और जो स्पेशली डिसेबल्ड जो आपके चाइल्ड होते हैं उनकी नीड्स को ध्यान में रखते हुए सभी बच्चों को एक साथ मिला करके इंक्लूसिव एजुकेशन देना है, समावेशी शिक्षा देना है। तो अगर हम निशक्त बच्चों जो स्पेशली डिसेबल्ड चाइल्ड होते हैं उनके माता-पिता को बोलेंगे कि आप अपने बच्चों को विशेष विद्यालय में भेजिए, ठीक है, तो वो इंक्लूसिव एजुकेशन के तो विरुद्ध हो गया ना, वो तो फिर स्पेशल एजुकेशन कहलाएगा। स्पेशल चाइल्ड के लिए स्पेशल एजुकेशन, स्पेशल एजुकेशन भी होता है स्पेशल चाइल्ड के लिए, लेकिन जब स्पेशल चाइल्ड को नॉर्मल चाइल्ड्स के साथ बैठा कर जब पढ़ाते हैं वो कहलाता है इंक्लूसिव एजुकेशन। ठीक है, राइट, तो इसका आंसर क्या होगा? सी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, फिर से आपका इंक्लूसिव एजुकेशन से क्वेश्चन है। समावेशी कक्षा में सामान्य बालकों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सकारात्मक पक्ष हो सकता है, ये पूछा है। क्या सकारात्मक पक्ष हो सकता है? ठीक है, तो सामान्य बालकों के लिए क्या सकारात्मक पक्ष हो सकता है? मानसिक विकास उनका जो है वो अधिक तेजी से होता है, सामाजिक कौशल का विकास अधिक तेजी से होता है, गयात्मक कौशल मतलब मसल्स एक्टिविटी, मोटर कौशल, ठीक है, का विकास आसानी से विकसित होता है, नैतिक विकास तेजी से होता है। तो इसका देखो बेटा राइट आंसर क्या होगा कि जब नॉर्मल चाइल्ड को हम स्पेशली डिसेबल्ड चाइल्ड के साथ बिठा करके पढ़ाते हैं तो नॉर्मल चाइल्ड के लिए सकारात्मक पक्ष क्या होगा? उनमें थोड़ा सा जो सोशल स्किल है, जो सामाजिक विकास है, उनका जो है आपका विकास होगा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपका? बी।
क्वेश्चन नंबर बारह देख लीजिए। विद्यालय स्तर की शिक्षा में बालिकाओं और सामाजिक रूप से पिछड़े वर्ग के लिए, किसके किसके लिए? बालिकाओं के लिए और सामाजिक वर्ग पिछड़े वर्ग के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा की नीति को लागू किया गया है। यह किस अभियान की प्रतिनिधित्व करता है? प्रतिभा को प्रोत्साहित करना, समता और समानता के लिए स्थान, सुरक्षा सुनिश्चित करना, विविध जरूरतों को पूरा करना। ज़ाहिर सी बात है, बालिकाओं और पिछड़े वर्ग की बात की गई है कि उनको निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा दिया जा रहा है, तो एक्चुअल में ये सिद्धांत क्या है? समता और समानता का सिद्धांत है। ठीक है, इक्विटी और इक्वलिटी का जो है वो आपका स्थान दिया जाता है। जिन लोग थोड़े पिछड़े हुए हैं उनको थोड़ा सा आपका आरक्षण वगैरह दे करके, बालिकाओं को आरक्षण वगैरह दे करके समानता लाने का क्या किया जाता है, आपका प्रयास किया जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, एक विशेष आवश्यकता वाली भाषा कक्षा आदर्श है। ठीक है, विशेष आवश्यकता वाली भाषा कक्षा, स्पेशल नीड्स लैंग्वेज क्लासरूम। तो जो स्पेशल नीड्स लैंग्वेज क्लासरूम है वो आइडियल है, विशेष रूप से सुसज्जित, अलग से स्थित, सभी प्रकार के शिक्षार्थियों को एकीकृत करना है, नियमित शिक्षकों की मदद के लिए अतिरिक्त शिक्षक है। तो स्पेशल नीड्स लैंग्वेज क्लासरूम जो है वो एक्सक्लूसिवली फर्निश्ड जो है वो आपके होने चाहिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्या? विशेष रूप से सुसज्जित। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ठीक, ये माइक्रो जो आपका टीचिंग मॉडल है उससे क्वेश्चन जो है वो आपका दिया गया है। सूक्ष्म शिक्षण के भारतीय मॉडल में लगने वाला कौन, मतलब कुल समय कितना होता है? तो इंडियन जो माइक्रो टीचिंग मॉडल है, इस इंडियन माइक्रो टीचिंग मॉडल में जो समय होता है वो होता है थर्टी सिक्स मिनट का, अर्थात छत्तीस मिनट का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। एक्चुअल में यहाँ पे बी सी थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया है, बी फोर्टी मिनट है और सी थर्टी सिक्स मिनट है, वो गलती से ऊपर हो गया है, तो इसका राइट आंसर थर्टी सिक्स मिनट होगा, इसको आप याद रखना। ठीक है, तो micro teaching, Indian micro teaching model में लगने वाला कुल समय कितना होता है आपका छत्तीस मिनट। क्वेश्चन पंद्रह जो है वो आपका देख लेते हैं। यदि शिक्षक को कक्षा में कोई समस्यात्मक बच्चा जो है वो आपका मिल जाए, प्रॉब्लमेटिक चाइल्ड जो है वो आपका मिल जाए, तो उसे क्या करना चाहिए? बच्चे को तुरंत घर भेज देना चाहिए, बच्चे की तरफ ध्यान नहीं देना चाहिए, बच्चे को दंडित किया जाना चाहिए, बच्चे को परामर्श प्रदान किया जाना चाहिए। स्पष्ट रूप से दिख रहा है कि आंसर क्या हो जाएगा आपका डी, बच्चे को परामर्श जो है वो आपका प्रदान किया जाना चाहिए, provide counselling to the child, तो उसको काउंसलिंग दिया जाना चाहिए प्रॉब्लमेटिक चाइल्ड को। तो पंद्रह का सही आंसर क्या हो जाएगा आपका डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन बालक के विकास पर प्रभाव डालता है? बालक के विकास पर कौन प्रभाव डालता है? समाज डालता है, विद्यालय डालता है, परिवार डालता है, सभी डालते हैं भाई, तो उपरोक्त में से सभी आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि समाज, विद्यालय, परिवार ये सभी क्या है आपके इन्वायरमेंट का हिस्सा है। ठीक है, बच्चे के विकास पे सबसे ज़्यादा जो आपका प्रभाव होता है, मैं बार बार बोलता हूँ, वो होता है हेरिडिटी एंड इन्वायरमेंट का, हेरिडिटी और इन्वायरमेंट का, अर्थात अनुवंशिकता, अनुवंशिकता या इसको वंशानुक्रम भी आप बोल सकते हो, एवं वातावरण का। तो अनुवंशिकता तो जेनेटिक होता है, जीन्स के ऊपर निर्भर करता है, लेकिन वातावरण में आपके आसपास का समाज है ना, पड़ोसी, मोहल्ले वाले, दोस्त, रिश्तेदार, विद्यालय में जो है वो आपके विद्यालय के दोस्त, आपका उनके शिक्षक, परिवार में माता पिता, दादा दादी, चाचा चाची, नाना नानी, ये सभी इन्वायरमेंट का हिस्सा है और ये भी बच्चे के विकास पे इफेक्ट जो है वो आपका डालते हैं। ठीक है, तो उत्तर क्या हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, शारीरिक विकास से, फिजिकल डेवलपमेंट से जो है आपका क्वेश्चन है कि जो फिजिकल डेवलपमेंट होता है उसका संबंध नहीं होता शरीर के भार से, भार से तो संबंध होगा, बुद्धि से, बुद्धि से नहीं होगा। ठीक है, कंकाल तंत्र से इससे तो होगा ही होगा, मांसपेशियों से भी होगा। तो यहाँ पे पूछा है शारीरिक विकास का संबंध किससे नहीं है, तो बुद्धि से नहीं होता है शारीरिक विकास का संबंध। आंसर आ जाएगा आपका बी। इजी क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर, एक सेकेंड, क्वेश्चन नंबर हम देखते हैं क्या आपका 18। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 18 क्या है, वह कौन सी वस्तु है जो व्यक्ति के जीन्स के अतिरिक्त प्रत्येक वस्तु को प्रभावित करती है? ठीक है, जीन्स को छोड़ करके, जीन्स को छोड़ करके प्रत्येक वस्तु को प्रभावित करता है। ठीक है, तो वो है आपका वातावरण। अभी अभी मैंने आपको बताया हेरिडिटी और इन्वायरमेंट के बारे में बताया था, ये देखो हेरिडिटी और इन्वायरमेंट के बारे में बताया था कि अनुवांशिकता तो चेंज नहीं हो सकता ना, ठीक है। आपका आँख, नाक, कान, त्वचा का रंग आपके माता पिता दादा दादी से मिलता जुलता है और वो उसको आप बदल नहीं सकते, उस पर वातावरण का प्रभाव नहीं पड़ेगा, ठीक है। ऐसा थोड़ी है कि बाद में आपका कान बड़ा हो गया कि त्वचा जो है आप गोरे थे काले हो गए, काले थे गोरे हो गए, ऐसा नहीं होता। अब वो प्लास्टिक सर्जरी आप बात को छोड़ दो, ठीक है। तो जो वातावरण है वो जीन्स को प्रभावित नहीं कर सकता है, लेकिन वातावरण बाकी फिर हर चीज को प्रभावित करेगा आपका, ठीक है। तो यहाँ पे क्या पूछा गया है, वह कौन सी वस्तु है जो व्यक्ति की जीन्स के अतिरिक्त प्रत्येक वस्तु को प्रभावित करती है? तो वातावरण प्रभावित करता है प्रत्येक वस्तु को, तो आंसर इसका हो जाएगा सी, वातावरण, ठीक है। यहाँ पर भी बी सी ऊपर नीचे हो गया है, वातावरण इसका आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19, प्रतिभाशाली छात्र है, ठीक है, उनकी जरूरतों के प्रति मुखर नहीं, अपने निर्णयों में स्वतंत्र, शिक्षकों से स्वतंत्र, अंतर्मुखी स्वभाव, ठीक है। तो जो आपके प्रतिभाशाली छात्र होते हैं वो इंडिपेंडेंट ऑन their judgement होते हैं, ठीक है, इंडिपेंडेंट इन देयर जजमेंट, अपने निर्णयों को लेने के लिए स्वतंत्र होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 19 का सही आंसर आ जाएगा बी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20, शालेय आधारित सतत मूल्यांकन और व्यापक मूल्यांकन अर्थात सीसीई, ठीक है, continuous and comprehensive comprehensive evaluation छात्रों के लिए उपयोगी है तनाव कम करने के लिए, मूल्यांकन को नियमित करने के लिए, अपने कार्य को जांचने के लिए, उपरोक्त सभी, आंसर आएगा उपरोक्त सभी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 21, देखो मैंने कहा था आप देख लो जितने भी हम क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे हैं, एक को पकड़ता है उसी से क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं। एक क्वेश्चन पेपर हमने ऐसा सॉल्व किया जिसमें विकास से ही प्रश्न है, एक क्वेश्चन पेपर हमने ऐसा सॉल्व किया जिसमें अधिगम लर्निंग से ही प्रश्न है। अब ये क्वेश्चन पेपर देख लो, इसमें आपका सीसीई से ही क्वेश्चन है, ठीक है, कंटिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव एजुकेशन, सतत और व्यापक मूल्यांकन से ही जो है वो आपका प्रश्न है। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के उद्देश्य क्या है, थोड़ा सा सीसीई के बारे में आप जान लो। कंटिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन, है ना, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन कहते हैं इसको, ठीक है। मतलब ऐसा मूल्यांकन जो निरंतर लगातार चलता है, ठीक है। नाम में ही इसका अर्थ छुपा हुआ है, सतत का मतलब वही हो गया जो आपका निरंतर चलता है। व्यापक से मतलब क्या है, व्यापक मतलब यहाँ पे छात्रों का जो कहना चाहिए जितनी भी एक्टिविटी होती है स्कूल में, केवल पढ़ाई से रिलेटेड नहीं, इसके अलावा जिसको बोला जाता है एक तो एकेडमिक और नॉन एकेडमिक जिसको बोलते हैं ना, एकेडमिक और नॉन एकेडमिक। नॉन एकेडमिक को को करिकुलर एक्टिविटी भी कहते हैं। एकेडमिक में तो क्या हो जाएगा, एकेडमिक में आपका सब्जेक्ट रिलेटेड एक्टिविटी हो जाएगा, पढ़ने में कैसा है, कौन सा विषय पढ़ना जानता है नहीं जानता। लेकिन नॉन एकेडमिक या को करिकुलर एक्टिविटीज़ में गेम्स हो गया, फिजिकल डेवलपमेंट हो गया, उसका सोशल डेवलपमेंट हो गया, कल्चरल एक्टिविटी हो गया, नैतिक मूल्य वैल्यूज़ की शिक्षा वगैरह हो गया, देखना स्कूलों में एनसीसी वगैरह होता है, एनएसएस वगैरह होता है, तो ये सब जो एक्टिविटी होती है पढ़ाई के अलावा भी जो एक्टिविटी होती हैं, तो बच्चे की शैक्षिक अर्थात करिकुलर और सह शैक्षिक अर्थात को करिकुलर एक्टिविटीज जहाँ पे दोनों रहता है, वो आपका व्यापक मूल्यांकन कहलाता है। तो सीसीई का उद्देश्य यही है, कंटिन्यू मूल्यांकन होना चाहिए और व्यापक होना चाहिए, करिकुलर एक्टिविटी का भी होना चाहिए और को करिकुलर एक्टिविटी का भी होना चाहिए, एकेडमिक और नॉन एकेडमिक दोनों का जो है वो आपका मूल्यांकन होना चाहिए। तो इस प्रकार के मूल्यांकन का उद्देश्य क्या होता है, ये जो है वो आपका पूछा है। तो इस प्रकार के मूल्यांकन का उद्देश्य क्या है, अधिक अध्ययन सामग्री को आसानी से याद रखने में मदद करें। अध्ययन केवल अध्ययन सामग्री से तो मतलब है नहीं। अधिक अध्ययन सामग्री को जल्दी से याद रखने में मदद करें, गलत। याद रखने कौशल को विकसित करने में मदद, गलत। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे केवल पढ़ने की बात की गई है, जबकि यहाँ पे नॉन एकेडमिक भी शामिल होता है। तो सीसीई का उद्देश्य इसमें से कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा है, इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त में से कोई नहीं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 22 देख लेते हैं क्या है। ज्ञान के सभी विभिन्न मॉडलों, उदाहरण सम, समझना, याद रखना, अनदेखा करना, कल्पना करना, तर्क करना को शामिल करने के लिए सामान्य शब्द क्या है? उसको सामान्य, उसको शामिल करने के लिए सामान्य शब्द होता है अनुभूति। फिर यहाँ पे अनुभूति का मतलब अलग है, इंग्लिश में आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा इसके लिए कॉग्निशन। ये सबको क्या कहा जाता है आपका? कॉग्निशन कहा जाता है। ठीक है, यहाँ पे अनुभव का मतलब एक्सपीरियंस नहीं है, यहाँ पे अनुभव का मतलब परसेप्शन है। ठीक है, बुद्धि का मतलब इंटेलिजेंस है, समझ का मतलब अंडरस्टैंडिंग है, ये तो समझ जाएँगे आप। अनुभूति का मतलब यहाँ पे क्या है, कॉग्निशन। तो 22 का आंसर आएगा डी। क्वेश्चन नंबर 23, विशेष रूप से सीखने की कठिनाइयों, मानसिक संबंधी मुद्दों, विशिष्ट क्षमताओं, शारीरिक हो या आपका विकासात्मक वाले छात्रों की शिक्षा विधि की ओर अभ्यास का वर्णन करने के लिए आमतौर पर किस शब्द का उपयोग किया जाता है? देखो किसके बारे में बात की जा रही है, विशेष रूप से सीखने की कठिनाई जिनको है, मानसिक संबंधी कुछ आपके इश्यूज हैं, विशिष्ट क्षमता है, मतलब यहाँ पे स्पेशल जो डिसेबल चाइल्ड होते हैं या स्पेशल चाइल्ड होते हैं उनकी बात की जा रही है। तो उनके लिए जो आपका आ, उनके शिक्षा विधि जो है कहलाती है क्या आपका स्पेशल एजुकेशन।
स्पेशल एजुकेशन, ठीक है, उनके लिए जो शिक्षा विधि अपनाई जाती है वो खास शिक्षा होती है, स्पेशल एजुकेशन होता है, ठीक है। आप यहाँ पे कंफ्यूज मत होना सर समावेशी शिक्षा होना चाहिए, वो तो समावेशी शिक्षा आरटीई 2009 के तहत होना चाहिए, ठीक है। जो स्पेशली डिसेबल्ड आपके बच्चे होते हैं उनको भी आपके सामान्य बच्चों के साथ बिठा के पढ़ाना चाहिए, लेकिन उनकी जो शिक्षा कहलाती है जो जनरली उनको दिया जाता है वो स्पेशल एजुकेशन होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 24, ठीक, इनमें निम्नलिखित में से किसे संज्ञान का कारक नहीं माना जाता है, ठीक है, which is not factor of cognition. देखो कॉग्निशन से भी बहुत सारा क्वेश्चन है, ठीक है, कौन सा कॉग्निशन का फैक्टर नहीं है, संज्ञानन का फैक्टर नहीं है, बुद्धि का फैक्टर नहीं है, ये पूछ रहा है। क्रोध, एंगर, भूख, हंगर, स्थान छोड़ना, रिट्रीट, ठीक है, या फिर डर, फियर, ठीक है। तो क्रोध रिलेटेड है, हंगर रिलेटेड है, डर रिलेटेड है, स्थान छोड़ना या जो या फिर रिट्रीट होता है ये रिलेटेड नहीं है। तो 24 का जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा सी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 25 अपन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति निम्न दृष्टि बालकों की पहचान करने की पद्धति नहीं है? निम्न दृष्टि बालकों की पहचान करने की पद्धति नहीं है पूछ रहा है। कार्य निष्पादन परीक्षण मतलब वर्क परफॉर्मेंस टेस्ट, टेस्ट, ठीक है, वर्क परफॉर्मेंस टेस्ट, कक्षा प्रेक्षण मतलब क्लास ऑब्जर्वेशन, नेत्र जांच मतलब आई चेकअप, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो निम्न दृष्टि बालकों की पहचान आप वर्क परफॉर्मेंस टेस्ट से कैसे करोगे? तो ये जो है ये इसकी पद्धति नहीं है, कार्य निष्पादन परीक्षण। क्वेश्चन नंबर 26, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की शिक्षा प्रदान की जाए, किसके साथ प्रदान की जानी चाहिए? उनको अन्य सामान्य बच्चों के साथ शिक्षा प्रदान कर की जानी चाहिए, तभी आपका अकॉर्डिंग टू आरटीई 2009 वो क्या कहलाएगा? इंक्लूसिव एजुकेशन, समावेशी शिक्षा कहलाएगा। क्वेश्चन नंबर 27, निम्न में से किस कौशल में पूर्व ज्ञान की परीक्षा की जाती है? किस कौशल में पूर्व ज्ञान की परीक्षा की जाती है? तो वो होता है आपका स्किल ऑफ इंट्रोडक्शन, अर्थात परिचय का कौशल। क्या कहते हैं इसको? स्किल ऑफ इंट्रोडक्शन, जहां पे पूर्व ज्ञान की परीक्षा जो है वो आपका की जाती है। क्वेश्चन नंबर 28, कथन पढ़ लीजिए। हमारे बीच ऐसे लोग हैं जो लंबे हैं और छोटे हैं, कुछ गोरे हैं और कुछ अन्य काले हैं। मतलब लंबे भी हैं, छोटे भी हैं, गोरे भी हैं, काले भी हैं। कुछ लोग पुष्ट हैं, कुछ लोग कमजोर हैं। यह किस स्थापित सिद्धांत पर आधारित है? मतलब सभी व्यक्तिगत रूप से क्या है आपके असमान है, इंडिविजुअल डिफरेंसेस, व्यक्तिगत असमानता या व्यक्तिगत विभिन्नता का सिद्धांत इसको कहते हैं। क्वेश्चन नंबर जो है वो आपका 29, प्रत्येक बच्चा अद्वितीय है, यह कथन किस सिद्धांत को संदर्भित करता है? वही आंसर आएगा, व्यक्तिगत विभिन्नता का सिद्धांत, इंडिविजुअल डिफरेंसेस का सिद्धांत। हर व्यक्ति का विकास का दर, बुद्धि का स्तर अलग-अलग होता है, हर बच्चा स्पेशल है, हर बच्चा द्वितीय है। तो ये जो आपका सिद्धांत है वो होता है इंडिविजुअल डिफरेंसेस का, व्यक्तिगत विभिन्नता का सिद्धांत। ठीक है, इस पेपर के अंतिम क्वेश्चन पे हम चले जाते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी देख लीजिए। एक बच्चा सा और वास में न्यूक्लियर और अनक्लियर को के अंतर को नहीं पहचान पाता, वह पीड़ित है। तो फेमस जो है डिसीज है जिसको डिसलेक्सिया कहा जाता है। ठीक है, डिसलेक्सिया जो है वो आपका कहते हैं इस डिसीज को, डिसलेक्सिया। तारे जमीन पे आपने मूवी जो है वो आपका देखी होगी, जिसमें जो बच्चा रहता है, अभी तो मुझे इसका नाम नहीं याद आ रहा है, इसको जो है ये जो है इस डिसीज से जो है वो आपका पीड़ित था, जिसमें इनको अक्षर वक्षर जो है वो उल्टे दिखने दिखाई देते हैं। देखो सा जो है वो वाज जैसे दिख रहा है, न्यूक्लियर अनक्लियर जैसे दिख रहा है। ठीक है, जो तीन है वो ई जैसा दिखेगा, सिक्स जो है वो नाइन जैसा दिखेगा, ऐसा कुछ। ठीक है, तो इस डिसीज को क्या कहा जाता है, डिसलेक्सिया जो है वो आपका कहा जाता है। तो इस प्रकार आज के सेशन में हमने जो है आपका CGTET 2020 के CDP के जो आपके थर्टी क्वेश्चन है उनको जो है वो आपका सॉल्व किया। इससे पहले जो 2020 का पेपर वन, 2022 का पेपर वन टू हम सॉल्व कर चुके हैं। फिर से बोल रहा हूँ, यदि आपको उनका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा। जुड़ने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और उससे नहीं जुड़ पा रहे हैं तो ऊपर जो व्हाट्सअप नंबर दिखाई दे रहा है वहाँ पे व्हाट्सअप करेंगे, आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। हमारे सभी ऑनलाइन कोर्सेज की जानकारी के लिए स्क्रीन के नीचे जो आपका नंबर दिखाई दे रहा है वहाँ पे व्हाट्सअप करके आप जानकारी जो है प्राप्त कर सकते हैं। मिलता हूँ मैं आपको अगले जो है आपको क्वेश्चन पेपर में, अगले पीवाईक्यू सीरीज में। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।